आजादी के आदर्शों को समझे और बयां करें।
नमस्कार दोस्तों, JaiBhim। मैं सुरेश पासवान आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं जिस मुद्दे पे आपसे चर्चा करने वाला हूं बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत दिनों से चर्चा में चल रहा है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे SC/ST एक्ट पर फिर से हो सकता है घमासान। जी हाँ दोस्तों, मैं कोई मजाक नहीं कर रहा या फिर कोई अफवाह नहीं उड़ा रहा हूँ।
Hum Bharat Ke Log.
तो जैसा कि आप जानते हैं कि 2 अप्रैल को पूरे भारत के अंदर SC/ST एक्ट को जो जिस प्रकार से निष्प्रभावी कर दिया गया था माननीय सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से, तो पूरे देश में जिस प्रकार से विरोध प्रदर्शन हुआ था और बीजेपी सरकार को झुकना पड़ा था कहीं ना कहीं, उसी कारण से अभी हाल ही में इसी सत्र में सरकार ने अध्यादेश लाकर SC/ST एक्ट को पुनः लागू कर दिया है। रामगोपाल यादव ने कहा था कि SC/ST एक्ट जो है उसका हम समर्थन करते हैं, लेकिन उसमें ऐसा प्रावधान किया जाना चाहिए कि कोई फिर से सुप्रीम कोर्ट में ना जाए, और यदि जाए भी तो इस प्रकार के जो सामाजिक न्याय से संबंधित कानून हैं उस पर छेड़खानी अदालत ना कर सके।
Ram Gopal Yadav, Shri Professor Ram Gopal Yadav, please आप बैठ जाइए श्री जी।
बात सुन लो एक मिनट, मेरी बात सुन लो, बात सुन लो, ये उतारो, ये उतारो, एक मिनट सुन लो, बात, बात सुन लो।
मैं इस विधेयक का मैं, मैं इस विधेयक का समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हूं।
It is really painful for me to stop somebody in between.
सिर्फ दो बातें मैं कहना चाहता हूं कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सारे नागरिकों को हमारे संविधान निर्माताओं ने सामाजिक, आर्थिक और न्याय उपलब्ध कराने की बात कही थी। दुखद बात यह है कि जब जब सामाजिक न्याय का कोई उप-, उपाय किया जाता है सरकार के द्वारा, चाहे पहले किया गया है हो चाहे अब किया जा, जा रहा हो, उसमें कोई न कोई व्यक्ति न्यायालय में जाके P I R, P I L के माध्यम से उसको ख़त्म कराने की कोशिश करता है। मेरा एक और ऐसा लगता है कि जो हिंदुस्तान का सर्वोच्च न्यायालय है वो तीसरा सदन बन गया है, third chamber of the parliament. कानून बनाने का काम हमारा है, लेकिन अब कानून बनाने का काम हमारी न्यायपालिका करने लगी। मेरी मांग ये है माननीय आपके माध्यम से माननीय मंत्री जी से कि अगर सोशल जस्टिस से जुड़े हुए मामलों में कोई पीआईएल होती है तो उस बेंच में जो जज सुने उसमें कोई न कोई एससी, एसटी या ओबीसी का जज होना चाहिए, और वो तब हो सकता है जब आप जजों की व्यवस्था वहां करें। कोई जज इन वर्गों में से जाता नहीं है, इसलिए इन ज-, इन वर्गों के बा-, लोगों की बात कोई सुनने वाला न्यायपालिका में भी नहीं है। और हर फैसला पीआईएल के माध्यम से सोशल जस्टिस को किल करने के लिए किया जाता है। तो मैं इसका समर्थन तो का, इस, इसका पूरा समर्थन करता हूं और ये भी कहता हूं कि आगे फिर इनको चैलेंज किया जाएगा, इसलिए इंतजाम ऐसा कीजिए पासवान साहब कि वहां भी लोग बैठे हैं और जो न्यायालय में जब ये मनमानी हो रही है उस पर रोक लगाने का काम करें। Thank you sir.
धन्यवाद।
केची चला सकती है, ऐसा कहा था। उनकी मंशा यही थी और यही होने वाला है दोस्तों। अभी सुप्रीम कोर्ट में प्रिया शर्मा, नाम और सरनेम दोनों ध्यान से देखिए, जो अपने आप को गर्व से हिंदू कहते हैं या जिनको कहने को कहा जाता है SC ST OBC को, आज देखिए आपके अधिकारों के खिलाफ में, आपके अधिकारों को ख़त्म करने के लिए कौन व्यक्ति अदालत में जा रहे हैं और कौन ख़त्म करवाना चाहते हैं। एक हैं प्रिया शर्मा और दूसरे हैं पृथ्वीराज चौहान। ये वो पृथ्वीराज चौहान नहीं, ये कोई वकील हैं। ये बता दूं, ये प्रिया शर्मा और पृथ्वीराज चौहान जब अदालत गए तो उन्होंने अदालत से गुहार लगाई है कि यह जो SC ST संशोधन जो बिल है, जो अदालत ने जो निष्प्रभावी किया था या अदालत ने जो प्रावधान किया था उसको ख़त्म करते हुए जिस प्रकार से सदन ने बिल लाया है उस बिल पर या विचार होना चाहिए और उसको तुरंत निष्प्रभावी करना चाहिए। आपको हैरत होगी, अभी चार दिन पहले ये याचिका लगी है, उसके बाद कोई लांबा जी हैं और एक और कोई सज्जन, उन दो लोगों ने मिलकर फिर से याचिका दायर की है। उन्होंने कहा इससे हमारे संवैधानिक अधिकारों का हनन होता है, मौलिक अधिकारों का हनन होता है। तो SC ST Act जो है, जो, अ, सदन के माध्यम से जो बिल आया है उसे खत्म किया जाना चाहिए। तो आप बताइए दोस्तों, इस देश में इस प्रकार की घटनाएं घटित होते रहती है, लेकिन जो न्यायालय होते, न्यायालय, मीडिया या नौकरियों का जो भी स्थान होता है वहाँ पर SC ST जो ये वंचित वर्ग है, जो शोषित वर्ग है, उनको प्रतिनिधित्व आज भी नहीं मिल रहा है, जिस कारण सामाजिक न्याय का गला घोटा जा रहा है। तो ये याचिकाएं लगती रहेगी और इसी प्रकार से आपके जो अधिकार है उसे ख़त्म करने का प्रयास किया जाते रहेगा।
और आप आंदोलन करते रहेंगे, आप अपने नौजवानों की जान उनकी बलि देते रहेंगे और ये नेता लोग बाबा साहब और संविधान का नाम लेकर रोटियां सेकते रहेंगे और आप लोग घंटा बजाते रहेंगे। मेरी बात कड़वी होती है, मेरी बात जो है बहुत कड़वी लगती है, लेकिन ये सत्य है। जिनके आप चरण छूने जाते हैं वही आपके अधिकारों के खिलाफ में है। चुनाव के समय में ये ही लोग कहते हैं कि गर्व से हिंदू कहो और आपसे वोट ले लिया जाता है हिंदू नाम से या धर्म के नाम पर, लेकिन आपके अधिकारों के खिलाफ में सामने कौन आते हैं? कोई मुसलमान का नाम आया? कभी आपने देखा कोई आरक्षण के खिलाफ में मुसलमानों ने आंदोलन किया हो? कभी आपने देखा सिखों ने आंदोलन किया है? कभी आपने देखा जैन या बौद्धों ने आंदोलन किया है या ईसाइयों ने आंदोलन किया है आरक्षण के खिलाफ में? कभी आपने देखा SC/ST एक्ट के खिलाफ में सिख हो या अन्य धर्म के लोग वे विरोध करते हैं? फिर ये गर्व से किस बात के लिए, किस बात पे ये हिंदुत्व का नारा देते हैं? कभी आपने देखा बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद, आरएसएस, ये संगठन खुलकर आपके पक्ष में आकर आपकी वकालत करते हैं, आपके अधिकारों की। ये आपकी वकालत कब करते हैं दोस्तों? जब इनको आपसे फायदा लेना होता है, जब आपका दोहन करना होता है, जब आपको लड़ाई झगड़े में, दंगे में इस्तेमाल करना होता है, तब आपके पास ये आते हैं, लेकिन उसके अलावा कहीं नहीं जाते हैं। इसलिए अभी भी जाग जाइए, इस प्रकार से याचिका आते रहेगी। आप सरकार से अब ये मांग करिए कि न्यायालय के अंदर में जब भी इस प्रकार के मामले आते हैं तो उसकी जब सुनवाई हो तो वहां माननीय दीपक मिश्रा या अन्य शर्मा जी और द्विवेदी जी लोग ना बैठे। वहां पर अगर शर्मा जी बैठे हैं या मिश्रा जी बैठे हैं तो साथ में पासवान जी भी होना चाहिए, या कोई शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब का या ओबीसी का व्यक्ति भी होना चाहिए। एक पैनल बनना चाहिए जिसमें सभी वर्गों के मजिस्ट्रेट न्यायाधीश हो, तब जाके सामाजिक न्याय की जो बात है वो सही तरीके से उसका सही, उसका आपको और हमें न्याय मिल सकेगा। यह बात को लोकसभा के अंदर में जिस प्रकार से राज्यसभा के अंदर में, राज्यसभा के अंदर में जिस प्रकार रामगोपाल यादव जी ने यह बात को उठाई थी, मेरी नज़र में बहुत ही महत्वपूर्ण है। जिस प्रकार से उन्होंने दो, जो दलीलें दी थी, तथ्य पेश किए थे, आज वो आपके सामने है, उनकी बात सत्य साबित हुई। तो जितने भी हमारे SC/ST के या ओबीसी के भी सांसद हैं, इन सबको फिर से लोकसभा और राज्यसभा में इस बात की मांग पुरजोर तरीके से उठानी चाहिए कि जो संवैधानिक पद है उसमें इन वर्गों का प्रतिनिधित्व क्यों नहीं है, सरकार इन लोगों को प्रतिनिधित्व क्यों नहीं देती है।
आप देख रहे हैं WE Love BABA SAHEB चैनल को सब्सक्राइब करना और घंटी बजाना ना भूलिए।